Hello everyone, I welcome you all to Guru Mantra classes. आज हम क्लास 11th NCERT बुक से Part 4 देखने वाले हैं। ये आपका लास्ट पार्ट होगा इस चैप्टर का, और आप इसको अच्छे से देखना। और हम डायरेक्टली जंप करते हैं चैप्टर पे विदाउट टाइम वेस्टिंग। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नदर्न प्लेन्स की। तो हमारा जो नदर्न प्लेन्स है वो एलुवियल डिपॉजिट से बना हुआ होता है। एलुवियल डिपॉजिट क्या होता है? जो रिवर अपने साथ सैंड, सिल्ट एंड क्ले लेके आती है उससे एलुवियल डिपॉजिट बनता है। और जो नॉर्दर्न प्लेन्स है हमारा एलुवियल डिपॉजिट से बना हुआ है। जैसे आप एग्जांपल ले लो इंडस रिवर की, गंगा रिवर की, ब्रह्मपुत्रा रिवर की, ये सारे रिवर्स जो हैं ये काफी ज्यादा सेडिमेंट अपने साथ लेकर के आते हैं और उसको जब वो डिपॉजिट करते हैं तो वो प्लेन का फॉर्मेशन लेता है और नॉर्दर्न प्लेन्स उसी का एक रिजल्ट है। ये जो प्लेन्स हैं ये लगभग 3200 किलोमीटर्स है। ईस्ट से वेस्ट अगर आप काउंट करते हो तो 3200 किलोमीटर्स तक की इसकी जो विड्थ है वो है, लेंथ है सॉरी। और जो एवरेज विड्थ है इस प्लेन की लगभग डेढ़ सौ से 300 किलोमीटर तक की इसकी एवरेज विड्थ है। इसकी जो मैक्सिमम डेप्थ है वो 1000 से 2000 मीटर है, ठीक है, डिपेंड करता है कितना, 1000 या 2000 के बीच में लाई करता है। नॉर्थ टू साउथ, अगर नॉर्दर्न प्लेन्स को हम नॉर्थ टू साउथ डिवाइड करते हैं तो हमें तीन मेजर जोन्स मिलते हैं जिसको हमने ही डिवाइड किया है। जैसे कि जो भाभर एरिया है, तराई एरिया है और अलूवियल प्लेन्स वाला एरिया है। तो आपको यहां तक समझ आ गया, भाभर, तराई और अलूवियल प्लेन्स वाला जो रीजन है नॉर्थ टू साउथ, ठीक है। और जो अलूवियल प्लेन्स है उसको हम, ये जो अलूवियल प्लेन्स है जिसकी जिसकी मैंने बात की अभी, उसको अगर हम फर्दर डिवाइड करें तो उसको हम करते हैं खादर और भांगर के रूप में डिवाइड, ठीक है। यहां तक आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। भाबर क्या है? भाबर नैरो है, ठीक है। भाबर जो है वो नैरो बेल्ट है और ये सिर्फ 8 से 10 किलोमीटर जो आपका शिवालिक फुटहिल्स है ना, मैंने आपको दिखाया था लास्ट लेक्चर में कहाँ पे शिवालिक वगैरह लाई करता है, तो शिवालिक के फुटहिल्स पे यानी कि नीचे शिवालिक का जो नीचे वाला एरिया है उसमें ये पैरेलल है और 8 से 10 किलोमीटर तक का जो है इसका रेंज है और ये शिवालिक से पैरेलल है, नैरो बेल्ट है, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, जो रिवर्स है और उसकी स्ट्रीम्स है जो कि माउंटेन्स से आ रही होती है, अब नैरो होने के कारण क्या होता है कि ये जो रिवर्स है जब ये आ रही होती है तो ये बहुत सारे बड़े बड़े बोल्डर्स अपने साथ लेकर के आती है और ये जो है इस फुटहिल्स में इसको डिपॉजिट कर देती है, ठीक है। तो क्या होता है कि जो रिवर है वो इन बोल्डर्स के नीचे छुप जाती है और कभी-कभी दिखाई नहीं देती है। बेसिकली इस बात का ये मतलब हुआ, ठीक है। और जो भाबर के साउथ में अगर आप जाओ, सपोज ये वाला आपका ये शिवालिक है, ये भाबर है, ठीक है। तो भाबर के साउथ में अगर आप देखो तो तराई बेल्ट है, ठीक है।
तो मैंने आपको बताया कि जो भाभर का साउथ वाला जो रीजन है वहां पे आपका मिलता है तराई बेल्ट, ठीक है। तराई बेल्ट का जो अप्रोक्सीमेट विड्थ है वो 10 से 20 किलोमीटर है, जहां पे जो मोस्टली रिवर और उसकी स्ट्रीम्स है वो वापस से रीमर्ज कर जाती है without having any properly demarcated channel. तो कोई भी प्रॉपरली हम चैनल तो डिमार्केट नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे जो वो बोल्डर्स के नीचे छुप गई थी रिवर, यहाँ पे वो तराई बेल्ट वाले रीजन में वापस से आ जाती है, ठीक है। अब वापस से आ जाती है तो वहां पे काफी गीला और स्वॉम्पी और मार्शी कंडीशंस क्रिएट हो जाता है, बिल्कुल दलदल सा क्रिएट हो जाता है, जिसको हम कहते हैं तराई, ठीक है। और यहाँ पे काफी रिच वेजिटेशन वगैरह की ग्रोथ होती है और यहाँ पे बहुत सारे वाइल्ड लाइफ है, ये सब आपको देखने को मिलता है, ठीक है। एंड न्यू अलूवियल डिपॉजिट्स भी आपको मिलता है, जिसको कि हम कहते हैं भांगर एंड खादर रिस्पेक्टिवली, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, जो रिवर है वो वापस से रीमर्ज कर जाती है, रीमर्ज कर जाती है तो बहुत ही स्वम्पी कंडीशंस लेकर के आ जाती है, जिसको हम तराई कहते हैं। और यहाँ पे बहुत ही रिच वेजिटेशन की ग्रोथ होती है और अलग अलग वाइल्ड लाइफ देखने को मिलते हैं। जहां पे वेजिटेशन होगा वहां वाइल्ड लाइफ आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। और न्यू एलुवियल डिपॉजिट्स भी हमें मिलते हैं, जिसको हम भांगर और खादर कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इन जो इन ये जो नॉर्दर्न प्लेन्स वाला जो रीजन है, यहाँ पे आपको मैच्योर स्टेज दिखता है fluvial erosional and depositional landform का, यानी कि जो रिवर अपने साथ सैंड और सेडिमेंट्स लेकर के आती है, ये इसका मैच्योर स्टेज होता है, यानी जब ये यहाँ पे डिपॉजिट कर देती है, ठीक है। जैसे कि आपको सैंड बार्स मिलेंगे, मियांडर्स मिलेंगे। मियांडर यानी कि रिवर जब बिल्कुल इठला इठला के इस तरीके से चलती है, इसको मियांडरिंग कहते हैं, ठीक है। ऑक्सबो लेक्स यानी जो रिवर कट के अलग इतना पोर्शन कट के अलग हो जाता है ड्यू टू हैवी सेडिमेंटेशन। मैंने पिछले लेक्चर्स में आपको बहुत अच्छे से बताया है कि बेसिकली मियांडरिंग किसको कहते हैं, ऑक्सबो लेक किसको कहते हैं, ब्रेडेड चैनल यानी कि बिल्कुल ऐसा लगेगा कि आपको एक चोटी सी जा रही है, ये इस तरीके से ब्रेडिंग हो जाती है रिवर्स की, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। जो ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स है, ठीक है, जो ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स है वो अपने रिवराइन आइलैंड्स के लिए जाना जाता है और अपने सैंड बार्स के लिए जाना जाता है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे आप रिवराइन आइलैंड्स और सैंड बार से क्या समझते हो, क्योंकि मैंने अपने पिछले लेक्चर्स में ये सारी चीजें ऑलरेडी बता रखी है, ठीक है। आप एक बार लेक्चर को रिपीट करो, आपको सारी चीजें याद आ जाएगी, ठीक है। काफी टाइम हो गया एक्चुअली मुझे लेक्चर अपलोड किए हुए, and I am really sorry, मुझे लेक्चर के स्टार्ट में ये चीज कह देना चाहिए था, क्योंकि uh, मैं थोड़ा सा बिजी भी थी आप कह सकते हो, और रिकॉर्डिंग चल ही रही थी, बट मुझे थोड़ा सा टाइम नहीं मिल पा रहा था क्योंकि सारी चीज़ें खुद ही करनी पड़ती है। पीपीटी बनाओ, फिर रिकॉर्डिंग करो, फिर एडिटिंग करो, उसके बाद उसको अपलोड करो, फिर बाद में और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, मैं आपको क्या क्या चीज़ें बताऊँ।
बट uh, आप समझ सकते हो कि मैं काफ़ी ज़्यादा बिजी थी और छोटे बच्चों की डिमांड्स बहुत ज़्यादा आ रही थी क्योंकि स्कूल uh, में ऑनलाइन जो क्लासेस हैं वो उनको मतलब प्रॉपर प्रॉपरली उनके पेरेंट्स को सेटिस्फाई नहीं कर पा रही थी। तो मैंने थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट किया छोटे बच्चों के लिए पहले और उसके बाद मैंने आप लोगों के लिए लेक्चर बनाना शुरू कर दिया है। अब अब लेक्चर्स जो है वो रेगुलरली आप लोगों के पास आ जाएगी, ठीक है। बट प्रॉब्लम ये है कि छोटे बच्चों का अगर सिलेबस टाइम पे कंप्लीट नहीं होता है तो उनको फिर कोप अप करने में प्रॉब्लम हो जाती है। बट बड़े बच्चों का क्या है कि मैं चाहूँ तो इसको दस दिन में भी कंप्लीट करा दूँ, है ना। तो ये चीज़ है कि थोड़ा सा आप एडजस्ट करो टाइमिंग वगैरह के साथ। मैं कोई भी लेक्चर छोड़ूंगी नहीं, बट हाँ ये है कि थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है because अकेला इंसान uh, सब कुछ कर रहा है तो थोड़ा सा टाइम मैनेज करने में प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप लोग समझ सकते हो, होशियार हो आप लोग। तो आगे बढ़ते हैं चैनल में, ठीक है। नाउ अब ये जो एरियाज है यहाँ पे टाइम टू टाइम फ्लडिंग होती रहती है, बहुत फ्लड्स आते हैं और रिवर शिफ्टिंग की शिकायत होती है। क्या होता है कि सपोज करो रिवर यहाँ पे आती है, बहुत सारा हैवी सेडिमेंट्स लेकर के आती है साथ में, यहाँ पे सेडिमेंट्स जमा हो जाता है, फिर नेक्स्ट टाइम रिवर इधर अपना चैनल बदल लेती है, फिर यहाँ पे अपना सेडिमेंट जमा कर देती है। तो ये सब इस वजह से क्या होता है कि बहुत ज्यादा periodic time to time flooding आता रहता है, क्योंकि यहाँ पे सेडिमेंटेशन अगर है तो रिवर को प्रॉपर जाने की जगह मिलेगी नहीं और यहाँ पे पानी इकट्ठा होता जाएगा, इकट्ठा होता जाएगा तो फिर आपको पता ही है कि फ्लडिंग की प्रॉब्लम होगी। तो इसकी वजह से ब्रेडेड स्ट्रीम्स बन जाता है, ठीक है। इन रिवर्स की का जो सोर्स होता है, माउथ होता है, also form some of the largest deltas in the world. तो आपका, आपने नाम बहुत अच्छे से जाना होगा सुंदरबंस डेल्टा, मैंने इसके बारे में और भी बहुत अच्छे से अपने लास्ट लेक्चर्स में बताया हुआ है आपको कि यहाँ पे ये जो डेल्टा बनता है, ठीक है, ये one of the largest delta in the world form करते हैं ये सारे जो भी रिवर्स मैंने आपको भी बताया है, ठीक है। अदरवाइज ये एक फीचरलेस प्लेन है जिसका कि फीचरलेस यानी कि कोई स्पेसिफिक फीचर देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। With a general elevation, elevation यानी कि height 50 to 100 metre above the mean sea level. तो मीन सी लेवल से अगर आप इसकी हाइट नापने जाते हो तो 50 से आपको 150 मीटर तक का इसका हाइट देखने को मिलता है, ठीक है। जो हरियाणा और दिल्ली है, ये जो स्टेट्स है, form a water divide between the Indus and the Ganga river system. आप मैप जाके आज देखोगे और देखोगे कि जो इंडस रिवर जा रही है उसके बीच में दिल्ली और हरियाणा पड़ता है, ठीक है। तो हरियाणा और दिल्ली एक तरह से वाटर को डिवाइड करने का काम करते हैं, ठीक है, इंडस और गंगा रिवर सिस्टम को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। As oppose to this the Brahmaputra river flows from the north east. North east से कहां जाती है वो? साउथ वेस्ट की तरफ जाती है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट की तरफ। अगर जिनको भी डाउट हो डायरेक्शन में तो ये मैं बता दूं, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है, ये ईस्ट है। तो ब्रह्मपुत्रा कहां से कहां जा रही है? नॉर्थ ईस्ट से वो जा रही है साउथ वेस्ट की तरफ, ठीक है।
Before it takes almost 90 degree southward turn. तो यहाँ जाने से पहले, यहाँ जाने से पहले ये 90 डिग्री का साउथवर्ड टर्न लेती है धुबरी पे, ठीक है, और उसके बाद वो बांग्लादेश एंटर कर जाती है, ठीक है। ये जो रिवर वैली, रिवर वैली प्लेन से ही काफी फर्टाइल यहाँ पे एलुवियल सॉइल कवर देखने को हमको मिलता है, जिसकी वजह से हम बहुत सारे क्रॉप्स यहाँ पे उगा सकते हैं, जैसे कि वीट हो गया, राइस हो गया, शुगर केन हो गया, जूट हो गया, और बहुत सारे लार्ज पॉपुलेशन को ये सपोर्ट करती है। आई होप आपको क्लियर है। तो नॉर्दर्न प्लेन्स आपको समझ में आ गया। अब हम बात करेंगे पेनिनसुलर प्लेटू की कि पेनिनसुलर प्लेटू बेसिकली होता क्या है। तो पेनिनसुलर प्लेटू समझने से पहले आप एक बार ये छोटा सा मैप है वो देख लो। आ, ये जो पूरा एरिया है, ये ये वाले को हम कहते हैं नदर्न प्लेन वाले एरिया, ठीक है, नदर्न प्लेन वाला एरिया, आप इसको ध्यान में रखना, ठीक है। ये आपका नदर्न प्लेन वाला एरिया है पूरा। अब हम बात करते हैं पेनिनसुलर प्लेटू की। तो ये देखो, सबसे पहले पेनिनसुला, ये वाला जो एरिया है आप इसको समझो कि ये वाला जो होता है इसको हम पेनिनसुला कहते हैं, ठीक है। तो पेनिनसुलर प्लेटू जो है ये लगभग रिवर प्लेन से अगर 150 मीटर आप ऊपर जाते हो, हाइट पे जाते हो, with an elevation of 600 to 9 metre in the irregular triangle, 600 से 900 मीटर तक आप ऊपर जाते हो तो आपको पेनिनसुलर प्लेटू देखने को मिलता है। कहां से? Above the river plains up to an elevation of 600 to 900 metre. याद रखने वाली बात है, रटने की जरूरत नहीं है, बस आपको इतना पता होना चाहिए फिलहाल तो कि पेनिनसुलर प्लेटू यानी कि मैं इसकी बात कर रही हूँ, इंडिया का जो ये वाला पोर्शन है, ठीक है। अब नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट पे आ जाओ, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये ईस्ट हो गया। तो इधर आपका पड़ता है, इस तरफ आपका पड़ता है अरावलीज के एक्सटेंशन में अगर अगर आप चले जाओ, अरावली माउंटेन्स जो है, ये सपोज करो अरावली माउंटेन्स है, तो दिल्ली रिज जो है वो अरावलीज का ही एक्सटेंशन है। तो नॉर्थ वेस्ट में आपका पड़ा दिल्ली रिज, ठीक है। इस तरफ आप ईस्ट में आ जाओ तो आपका राजमहल हिल्स पड़ गया, ठीक है। वेस्ट में आप आ जाओ तो गिर गिर रेंज जो है इधर पूरा वेस्ट में आपका गिर रेंज पड़ेगा, और नीचे आप आ जाओ तो साउथ में कार्डमम हिल्स आपने नाम सुना होगा, ठीक है। तो पूरा पेनिनसुलर प्लेटू जो है ना वो यही है, ये है पूरा पेनिनसुलर प्लेटू। तो कहां से कहां मैंने बोला, नॉर्थ में आप याद रखोगे क्या, नॉर्थ वेस्ट में दिल्ली रिज, ईस्ट में क्या याद रखोगे, राजमहल हिल्स, वेस्ट में आप याद रखोगे गिर रेंज, और साउथ में याद रखोगे कार्डमम हिल्स। तो इसके अंदर जो भी एरिया आता है उसको हम कहते हैं पेनिनसुलर प्लेटू, ठीक। आगे बढ़ते हैं, कोई डाउट होगा तो प्लीज पूछ लेना। अब however an extension of this is also seen in the northeast in the form of Shillong and Karbi Anglong Plateau. तो शिलोंग और कार्बी एंगलोंग प्लेटू जो आपका नॉर्थ ईस्ट में है वो भी इसी पेनिनसुलर प्लेटू का एक्सटेंशन है, ठीक है।
और जो ये पेनिनसुलर इंडिया है ये लगभग बहुत सारे पैटलैंड प्लेटूज का एक हिस्सा है, मतलब बहुत सारे छोटे छोटे पैटलैंड प्लेटूज इस पेनिनसुलर इंडिया का हिस्सा है। जैसे कि आप ध्यान में रखना, हजारीबाग प्लेटू झारखंड में है, पलामू प्लेटू ये भी झारखंड में है, रांची प्लेटू ये तो रांची प्लेटू झारखंड में ही है, मालवा प्लेटू, कोयम्बटूर प्लेटू और कर्नाटका प्लेटू भी, और भी है, इंपॉर्टेंट बता रही हूं। तो ये जो पेनिनसुलर प्लेटू है इसमें बहुत सारे छोटे छोटे पैटलैंड प्लेटूज हैं, जैसे कि राज हजारीबाग, रांची, पलामू, मालवा, कोयम्बटूर, कर्नाटका, ये सारी चीजें, ठीक है। अब पैटलैंड क्या होता है? पैटलैंड का मतलब बेसिकली पैटलैंड प्लेटू या पैट जो है ना वो एक लोकल नाम होता है जिसको जो जिसका की मतलब होता है लावा, ठीक है। तो लावा से बना हुआ जो ये प्लेटू है छोटा छोटा, इसको हम पैटलैंड पैटलैंड प्लेटू कहते हैं। आई होप यहां तक समझ आया है। अब ये देख लो आप मैप, ये जो आपका दिल्ली अरावली रिज है नॉर्थ वेस्ट में, इधर आप आओगे तो आपको राजमहल हिल्स मिलेगा, इधर आपका कार्डमम कार्डमम हिल्स मिलेगा और इधर आपका गिर रेंज मिलेगा, ठीक है। तो यही वाला जो एरिया है ये लगभग ये आपका है पेनिनसुलर प्लेटू, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब बहुत अच्छी सी बात है कि ये ओल्डेस्ट है, बहुत स्टेबल लैंड मास मास है, मतलब ये आज तक ऐसा ही है, थोड़ा बहुत इरोजनल फीचर्स इसमें हुई हैं बट बहुत ओल्ड है। इसका जो जनरल एलिवेशन है ये वेस्ट टू ईस्ट अगर हम देखें, जिसको कि हम बहुत सारे रिवर के फ्लो के साथ भी हम प्रूव कर सकते हैं कि हाँ भाई इसका एलिवेशन जो है ये वेस्ट से ईस्ट की तरफ है, यानी कि रिवर इधर से जाता है और इधर बे ऑफ बंगाल में गिर जाता है, ठीक है, और अरेबियन सी में गिर जाता है। तो वेस्ट टू ईस्ट है इसका जो एलिवेशन है और इसका जो इंक्लिनेशन है, ठीक है। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में ऐसे रिवर्स के नाम बताने हैं जो कि बे ऑफ बंगाल में गिर जाते हैं और जो अरेबियन सी में गिरते हैं, ठीक है। तो वेस्ट वेस्ट से पेनिनसुलर प्लेटू में जो भी रिवर्स है वो लगभग वेस्ट टू ईस्ट का जो है वो एलिवेशन फॉलो करती है, तो उन रिवर्स का आप नाम बताओ जो कि बे ऑफ बंगाल में जाके गिर जाती है, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट फिजियोग्राफिक फीचर्स हैं इस रीजन में, जैसे tors, block, block mountains, rift valleys, spurs, bare rocky structures, series of hummocky hills and wall like quartzite dikes offering natural sites for water storage. ये सब जितना भी आप देख रहे हो ना, रिफ्ट वैली, ब्लॉक माउंटेन, ये सब क्या है? ब्लॉक माउंटेन यानी कि ये ब्लॉक था, ये वाला नीचे खिसक गया, ये वाला ऊपर ही रह गया, तो ये जो एरिया है यहाँ पे वाटर भर जाएगा, ये हो गया ब्लॉक माउंटेन। रिफ्ट वैली क्या होगा? ये माउंटेन है, ये जो आपका एरिया होगा ये रिफ्ट वैली होगा, इसमें पानी भर जाएगा, ठीक है।
डाइक्स वगैरह और स्पर्स वगैरह मैंने सब कुछ अपने पिछले लेक्चर में आपको बताया। मैं अभी अगर ये सब कुछ यहाँ पे वापस से रिपीट करूंगी तो ये सिर्फ टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। तो आप प्लीज मेरे पिछले लेक्चर्स को जाके अच्छे से देखो। मैंने ज्योग्राफी पोर्शन को बहुत ही दिल से कंप्लीट किया है और अभी भी कर रही हूँ उसको, क्योंकि ज्योग्राफी में ऐसा है ना कि अगर आपको बेसिक चीजें नहीं पता चलती है तो ज्योग्राफी का जो मेन आइडिया होता है वो आपको नहीं समझ में आता है, ठीक है। बहुत सीधी सी बात है। तो आप प्लीज पिछले लेक्चर्स को एक शुरू से स्टार्ट कीजिए और पिछले लेक्चर्स को देखना शुरू कीजिए, आपको सारी चीजें याद आ जाएगी और समझ भी आएगा, ठीक है। तो इस तरीके के फीचर्स आपको यहाँ पे पेनिनसुलर प्लेटू में देखने को मिलते हैं। आपका जो वेस्टर्न और नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है प्लेटू का, इसमें काफी ज्यादा ब्लैक सॉइल मिलता है, ठीक है। और ब्लैक सॉइल किस चीज के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है? कॉटन प्रोडक्शन, ठीक है। तो कॉटन प्रोडक्शन, इसीलिए जितने भी कॉटन के इंडस्ट्रीज होंगे, कॉटन के मिल्स होंगे, वो सबसे ज्यादा किस रीजन में पाए जाएंगे? ऑब्वियसली इसी रीजन में, नॉर्थ या वेस्ट या फिर नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लैक सॉइल काफी ज्यादा मिलता है, ठीक है। अब जो पेनिनसुलर प्लेटू है ना, इसने बहुत ही जल्दी जल्दी अपलिफ्टमेंट देखा है और सबमर्जेंस देखा है। अपलिफ्टमेंट देखा है, सबमर्जेंस। अपलिफ्टमेंट का मतलब कि लैंड का उठ जाना, सबमर्जेंस मतलब लैंड का सबमर्ज यानी कि गिर जाना, ठीक है। तो जो पेनिनसुलर प्लेटू है ना, उसने बहुत जल्दी जल्दी अपलिफ्टमेंट और सबमर्जेंस देखा है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा फ्रैक्चरिंग और फॉल्टिंग हो गई है। तो अब बहुत ज्यादा बार लैंड उठेगा, गिरेगा, उठेगा, गिरेगा, तो क्या होगा इसकी वजह से ये जो सतह है ये टूट जाएगा, इसमें फ्रैक्चर्स आ जाएंगे, है ना। अब अगर हम भीमा फॉल्ट की बात करें तो इसकी बहुत ज्यादा रिकरेंट यानी बार बार सिस्मिक एक्टिविटी होने की वजह से, अर्थ के अंदर से फोर्स लगने के कारण यहाँ पे बहुत ज्यादा आपको फॉल्ट्स देखने को मिलते हैं। इसलिए नाम भी है क्या, भीमा फॉल्ट। भीमा रिवर यहाँ पे जाती है, तो भीमा जो नाम है वो रिवर के ऊपर है, और फॉल्ट इसलिए क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा सिस्मिक एक्टिविटीज हुई हैं, ठीक है। अब इसकी वजह से क्या होगा, लैंडफॉर्म में, उसके रिलीफ फीचर में बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी होगी। कहीं पे आपको फ्रैक्चरिंग दिखेगा, कहीं पे सब्सिडेंस दिखेगा, कहीं पे लैंड उठा हुआ दिखेगा, कहीं पे नीचे दिखेगा, कहीं पे फ्रैक्चर दिखेगा। तो अलग अलग जगह पे इस भीमा फॉल्ट के पास अलग अलग तरीके का रिलीफ फीचर मिलेगा, क्योंकि बहुत ज्यादा सिस्मिक एक्टिविटीज हुई है ना। तो ये बात है। भीमा फॉल्ट जो है आप प्लीज मैप में जाकर के खुद से देख लेना, ठीक है। मैप वर्क में नहीं करा पाऊंगी पूरे लेक्चर में, क्योंकि समझाना भी बहुत जरूरी है। जहां पे इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको बता दूंगी, जो कि आपको मैप में दिक्कत होगी, लेकिन जो कॉमन चीजें वो आप प्लीज खुद से मैप में देख लेना। जो प्लाटू का नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है, उसका बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स रिलीफ है रवाइंस एंड गॉर्जेस का। रवाइन और गॉर्जेस क्या है ये भी मैंने आपको बताया है, बट फिर भी मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। सबसे पहले गॉर्जेस आप समझो क्या होता है। यहाँ पे बहुत ही बड़े बड़े माउंटेन्स होंगे और इसके बीच में यहाँ पे बहुत ही सब्सिडेंस रहेगा लैंड का और यहाँ पे बहुत सारा पानी होगा, ठीक है। तो क्या है, it is a narrow valley with steep rocky walls located between hills और माउंटेन्स। तो हिल्स और माउंटेन्स के बीच में ये आपको नैरो वैली एक देखने को मिलती है, इसको हम गॉर्जेस कहते हैं, ठीक है। और रवाइंस क्या होगा, रवाइन जो है वो भी गॉर्ज, देखो गॉर्जेस है कि बड़ा हो जाता है, ठीक है, रिवर के बार बार वहां से ट्रैवल करने की वजह से ये एरिया जो है ये बड़ा हो जाता है। बट रवाइन क्या होगा, नैरो बेल्ट होगी, ठीक है, नैरो बेल्ट होगी स्टीप माउंटेन्स के बीच में, ठीक है। तो यहां से भी वाटर जो है वो पास करता रहता है, बहुत ज्यादा टाइम यहां से क्रॉस करेगा तो ये गॉर्जेस बन जाएगा, ठीक है। अब आपने नाम सुना होगा चंबल के रेवाइंस, भिंड, मोरेना, ये सब बहुत वेल नोन एग्जाम्पल्स हैं इनके, ठीक है। अब रिलीफ फीचर की अगर हम बात करें, रिलीफ फीचर यानी कि वहां का लैंडफॉर्म वगैरह कैसा है, तो पेनिनसुलर प्लेटू को हम तीन ब्रॉड ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं। एक को कहते हैं डेक्कन प्लेटू, दूसरे को कहते हैं सेंट्रल हाईलैंड और तीसरे को कहते हैं नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू, ठीक है। याद रखिएगा, डेक्कन प्लेटू, सेंट्रल हाईलैंड्स और नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटूज। सबसे पहले बात करेंगे डेक्कन प्लेटू की, लेकिन एक बार आपको मैं पहले पिक्चर दिखा देती हूँ इन तीनों की। तो आप इस पिक्चर को देखो मैप के, और इससे आप पता आपको लग जाएगा कि ये जो है सेंट्रल हाईलैंड, ये वाला पूरा जो एरिया है ये आपका सेंट्रल हाईलैंड वाला एरिया है, ये वाला जो आपका एरिया है ये डेक्कन प्लेटू वाला एरिया है, और इधर जो आपका पड़ेगा छोटा नागपुर वाला एरिया पड़ेगा, ठीक है। ये देखिए, ये ऊपर वाला जो है सेंट्रल हाईलैंड्स है और नीचे वाला जो है डेक्कन प्लेटू है, ठीक है। इसको ध्यान से आप एक बार पॉज करके और आप देख लेना। शुरू करते हैं डेक्कन प्लेटू से। तो डेक्कन प्लेटू जो है वो वेस्टर्न घाट से शुरू होके, वेस्टर्न घाट से शुरू होके, वेस्ट में है ना वेस्टर्न घाट, इधर ये वाला जो पोर्शन है, से लेकर के ईस्टर्न घाट तक, ठीक है, और सतपुरा, माइकल और महादेव हिल्स नॉर्थ, यहाँ पे सतपुरा, माइकल और महादेव हिल्स में जाकर के यहाँ पे ये जो रीजन है ये आपका डेक्कन हिल्स कहलाता है, डेक्कन प्लेटू सॉरी, ठीक है। कहाँ है? वेस्टर्न घाट है, ईस्टर्न घाट्स है in the east and Satpura, Maikal and Mahadev hills in the north.
मैप में तीनों जाकर के आपको देखना है कि ये कहाँ कहाँ सारी चीजें पड़ती है, ठीक है। नहीं देखोगे तो ज्योग्राफी कभी समझ नहीं आने वाला है, और किसी के भरोसे रहोगे कि एक एक चीज आपको करके दिखाए तो वो भी नहीं हो सकता है, है ना। तो आप प्लीज मैप में जाकर के इस चीज को अच्छे से देखो। आप खुद अपने आप से जब थोड़ा सा एफर्ट लगाओगे ना तो उस मेहनत की बात ही कुछ और होती है। मैं आपको थोड़ा सा समझा सकती हूँ, आपको स्पून फीड कराऊंगी तो ना आपके लिए बेनिफिशियल होगा ना मेरे लिए बेनिफिशियल होगा, ठीक है। थोड़ी सी मेहनत आपको खुद भी करनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो वेस्टर्न घाट है वो अलग अलग नाम से जाने जा, जाने जाता है, जैसे कि महाराष्ट्र में सह्याद्री बोलते हैं इसको, कर्नाटका में नीलगिरी हिल्स कहते हैं इसको, और तमिलनाडु में भी नीलगिरी ही कहते हैं, ठीक है। और अन्नामलाई हिल्स और कार्डमम हिल्स कहते हैं केरला में। ध्यान से सुनिएगा, वापस से बता रही हूँ। जो वेस्टर्न घाट है उसके अलग अलग नाम है, जैसे कि महाराष्ट्र में इसको सह्याद्री बोलते हैं, कर्नाटका और तमिलनाडु में इसको नीलगिरी बोलते हैं, ठीक है, केरला में इसको अन्नामलाई हिल्स या फिर कार्डमम हिल्स कहते हैं, ठीक है। वेस्टर्न घाट जो है वो कंपैरेटिवली हायर है as compare to eastern Ghats, और कंटिन्यूअस भी है। ईस्टर्न घाट तो टूटा टूटा सा है, मतलब सीरीज एक पूरी पूरी रेंज नहीं है, ये ये पूरा एक साथ नहीं है, ये कहीं पर ब्रेक ब्रेक है, ठीक है। ईस्टर्न घाट्स में ब्रेक है, तो वेस्टर्न घाट्स पूरा कंटिन्यूअस है। और जो एलिवेशन है इसकी लगभग 1500 मीटर है, with the height increasing from north to south. तो नॉर्थ से साउथ अगर आप आते जाते हो तो इसकी हाइट इंक्रीज होती चली जाती है, ठीक है। अनाईमुड़ी, अनाईमुड़ी का आपने नाम सुना होगा, या अन्नामुड़ी जो भी साउथ में इसको प्रोनाउंस करते हैं, मैं बहुत ज्यादा श्योर नहीं हूँ। तो अनाईमुड़ी जो है इसकी हाइट कितनी है, 2695 metre, 2695 metre. The highest peak of peninsular plateau is located in the Annamalai hills, ठीक है, वेस्टर्न घाट में है। उसके बाद डोडा बेटा का नाम आपने सुना होगा, नीलगिरी हिल्स में, तो इसकी हाइट लगभग 2637 मीटर है। तो ये सब जो एरियाज है इनका आप ध्यान रखना। डेक्कन प्लेटू ये देख लिया आपने। फिर जितनी भी पेनिनसुलर रिवर्स है, ठीक है, जिनका भी ओरिजिन वेस्टर्न घाट में है, तो जितनी भी पेनिनसुलर रिवर है उनका ओरिजिन जो है, जहां से शुरुआत होती है वो वेस्टर्न घाट से ही होती है। ईस्टर्न घाट में क्या है, डिसकंटिन्यूड लो हिल्स है, मैंने आपको बताया ये डिसकंटिन्यूटी है ईस्टर्न घाट में, तो यहाँ पे बहुत ही कम हाइट वाले लो हिल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, जो कि रिवर की वजह से इरोड हो चुके हैं। जैसे कि महानदी का आप एग्जाम्पल ले लो, गोदावरी ले लो, कृष्णा ले लो, कावेरी ले लो, ठीक है, ये सब इस इन रिवर से इरोड हो चुके हैं ईस्टर्न घाट में जो लो हिल्स हैं। इनमें कुछ इंपॉर्टेंट रेंजेस हैं, जैसे कि जवादी हिल्स हो गया, पलकोंडा रेंज हो गया, नल्लामल्ला हिल्स हो गया, महेंद्रगिरी हिल्स हो गया, ये सब इंपॉर्टेंट रेंजेस हैं इस यहाँ पे, ठीक है, डेक्कन वाले रीजन में। ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट जो है ये मीट करता है with each other at Nilgiri hills. तो ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट जहां पे मीट करता है उसको हम नीलगिरी हिल्स कहते हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं सेंट्रल हाईलैंड्स की। तो सेंट्रल हाईलैंड्स की अगर आप बात करो तो यहाँ पे ये वाला जो एरिया है यहाँ पे आपका अरावली रेंज है, ठीक है। तो वेस्ट में अगर आप अरावली रेंज को देखते हो, they are bounded to the west by Aravalli range, ठीक है। तो सेंट्रल हाईलैंड्स की बात हो रही है। सतपुरा रेंज जो है वो फॉर्म होता है कैसे? By series of scarped plateau. Scarped यानी कि बहुत ज्यादा उसको खरोचा गया हो, खरोचता कैसे है मतलब कि इरोजन हो गया है उसका, scarped plateaus on the south generally at an elevation between 600 to 900 metre above the mean sea level, ठीक है। तो ये, या, ये इसकी बात हो रही है। This forms the northern most boundary of the Deccan plateau, ठीक है। तो नॉर्दर्न मोस्ट बाउंड्री है डेक्कन प्लेटू की, ठीक। It is a classic example of relict mountains which are highly highly denuded and form discontinuous ranges. बहुत ज्यादा इसका इरोजन हुआ है, डेन्यूड डेन्यूडेशन हुआ है, तो बहुत ही डिसकंटिन्यूअस है, जगह जगह पे कहीं कहीं पे डिसकंटिन्यूटी है। The extension of the peninsular plateau can be seen as far as Jaisalmer in the west. Jaisalmer कहाँ है? राजस्थान में। Where it has been covered by longitudinal sand ridges and crescent shaped sand dunes. मैंने crescent shaped sand dunes भी आपको बताया हुआ है, इस तरीके का कुछ रहता है। Sand dunes called barchans, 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 जो भी आप प्रोनाउंस करना चाहें, ठीक है। तो ये इनसे ढक गया है बिल्कुल, इतने सारे सैंड ड्यून्स से। बात समझ में आ रही है? और इस रीजन में काफी ज्यादा मेटामॉर्फिक प्रोसेसेस हुए हैं इन इट्स जियोलॉजिकल हिस्ट्री। जब भी, भी ये सारी चीजें चल रही थी तो यहाँ पे काफी ज्यादा मेटामॉर्फिक प्रोसेस हुआ है, जिसको कि आज हम कोलैबोरेट कर सकते हैं जो वहां पे पत्थर मिलते हैं, जैसे कि वहां पे मार्बल, स्लेट, नीस, ये सब बहुत ज्यादा मिलता है। तो इससे हमें पता चलता है कि ये एरिया बहुत ज्यादा मेटामॉर्फिज्म का शिकार हुआ है। मेटामॉर्फिज्म क्या होता है? सबसे पहले जो रॉक बनता है वो होता है इग्नियस, सब बताया हुआ है प्रीवियस लेक्चर में, जाइए और देखिए, ठीक है। इग्नियस क्या होता है? जब आपका मैग्मा बाहर निकलता है तो वो लावा के फॉर्म में बाहर निकलता है। अब ये लावा जब ठंडा हो जाता है तो ये बनाता है इग्नियस रॉक। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस होता है वो होता है सेडिमेंट्री रॉक का। सेडिमेंट्री रॉक क्या होता है? ऐसा नहीं है इसके बाद सेडिमेंट्री बनेगा, डायरेक्ट मेटामॉर्फिक भी बन सकता है। सेडिमेंट्री रॉक क्या होगा? इस रॉक का अगर बहुत ज्यादा इरोजन होता है और डिपोजिशन होता है, ठीक है, तो सेडिमेंटेशन होगा, यानी कि सेडिमेंट्स जब क्या होगा, लेयर बाय लेयर के फॉर्म में रॉक बना देता है, तो इसको हम सेडिमेंटेशन कहते हैं, सॉरी सॉरी सेडिमेंट्री रॉक कहते हैं, ठीक है। और मेटामॉर्फिक क्या होगा? जब इसी रॉक का बहुत ज्यादा हीट और प्रेशर, प्रेशर और टेम्परेचर को अंडरगो करेगा ये, when it goes under high temperature and pressure, तो ये बनाता है मेटामॉर्फिक रॉक। जैसे आप एग्जांपल ले लो मार्बल, स्लेट, नीस, ठीक है, ये सब आपका एग्जाम्पल है।
जो सेंट्रल हाईलैंड का जनरल एलिवेशन है ये लगभग 700 से 1000 मीटर तक जाता है मीन सी लेवल से, अगर आप इसको कैलकुलेट करते हो, ठीक है। और इसका स्लोप कैसा है? Towards the north and north eastern direction, north and north eastern direction, ये नहीं, north and north eastern direction इसका स्लोप है। मोस्ट ऑफ द ट्रिब्यूटरीज जो रिवर यमुना की है उनका ओरिजिन जो है in the Vindhyas and Kaimur ranges. Most of the tributaries of river Yamuna have their origin in the Vindhyan and Kaimur ranges. इसको भी मैप में आप जाके देखोगे, जो जो मार्क कर रही हूं मैप में जाके जरूर देखना, ठीक है। जो बानास, बानस रिवर है, ठीक है, ये ओनली सिग्निफिकेंट ट्रिब्यूटरी है रिवर चंबल की, जो कि अरावली से ओरिजिनेट होती है। अरावली कहां पे है? वेस्ट में है ना। तो बानस रिवर एक ओनली ऐसा ट्रिब्यूटरी है चंबल रिवर का जो कि अरावली से ओरिजिनेट होता है, ठीक है। And an eastern extension of central highlands is formed by the Rajmahal hills. मैंने बताया था आपको राजमहल हिल्स जो है आपका इसका ईस्टर्न एक्सटेंशन है। साउथ में, यहाँ पे साउथ में lies a large reserve of mineral resources in the Chota Nagpur plateau. ये कहाँ पड़ता है आपका? झारखंड वाले बेल्ट में, ठीक है। तो काफी ज्यादा मिनरल रिसोर्सेज इस बेल्ट में इसीलिए आपको मिलते हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा मेटामॉर्फिज्म हुआ है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? ये आपका खत्म हुआ। अब बात करेंगे नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू की, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू क्या होगा? जो पेनिनसुलर प्लेटू है उसी का एक्सटेंशन है नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू। और ये बिलीव किया जाता है कि जो फोर्स लग रहा था, force exerted by the north eastward movement of the Indian plate at the time of Himalayan origin. तो सपोज करो ये इंडियन प्लेट था और ये इधर मूव कर रहा था यूरेशियन प्लेट की तरफ, तो ये जो फोर्स लग रहा था ना, ईस्ट की तरफ ज्यादा फोर्स लग रहा था, उसकी वजह से एक फॉल्ट क्रिएट हो गया between the Rajmahals and the Meghalayan plateau में, ठीक है। क्या बोला मैंने कि पेनिनसुलर प्लेटू का ये एक्सटेंशन है और ये बिलीव किया जाता है कि जब इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट की तरफ मूव कर रही थी हिमालयन ओरिजिन के टाइम पे, तो एक बहुत ही बड़ा सा फॉल्ट क्रिएट हो गया था between the Rajmahal hills and the Meghalayan plateau, ठीक है। उसके बाद इस फॉल्ट में क्या हुआ, डिप्रेशन में क्या हुआ कि बहुत ज्यादा डिपोजिशन एक्टिविटी वगैरह हुई। अब फॉल्ट है तो यहाँ पे बहुत ज्यादा डिपोजिशन तो होगा ही ना टाइम के साथ, रिवर अपना सैंड सिल्ट वगैरह लेकर के आएगी बहुत सारी रिवर्स। तो आज जो मेघालय और कार्बी एंगलोंग प्लेटू आप देखते हो, सबको मैप में आप जाके देखोगे, बिना देखे चैप्टर कुछ नहीं समझ में आना है, बस कहानी की तरह सुनते मत चले जाना आप लोग, कहानी की तरह सुनते चले जाओगे तो कोई फायदा नहीं होगा, मैं बता रही हूँ आपको, ठीक है। तो आज जो मेघालय और कार्बी एंगलोंग प्लेटू देखते हो आप, ये डिटैच्ड है मेन पेनिनसुलर ब्लॉक से, इसीलिए, ठीक है।
मैप में देखोगे तो पता लगेगा कि पेनिनसुलर ब्लॉक से किस तरीके से डिटैच्ड है। अब मेघालय प्लेटू को आप फर्दर अगर डिवाइड करते हो, मेघालय प्लेटू को अगर आप फर्दर डिवाइड करते हो तीन में, तो नाम क्या क्या है? गारो हिल्स, खासी हिल्स और जैंतिया हिल्स। नींद में भी कोई अगर पूछे तो ये मत भूलना कि मेघालय प्लेटू को हमने किन किन में डिवाइड किया है। सिंपल, गारो, खासी, जैंतिया, ठीक है। और ये नाम कैसे पड़ा है? यहाँ पे जो ट्राइब्स रहते थे ना, यहाँ पे जो ट्राइब्स रहते हैं, इन्हीं के नाम पे इनका नाम पड़ा है। An extension of this is also seen in the Karbi Anglong Hills of Assam. तो ये जो जितने भी आपको प्लेटूज दिख रहे हैं, जितने भी हिल्स दिख रहे हैं, गारो, खासी, जैंतिया, इन सब का एक्सटेंशन कहाँ दिखता है आपको? कार्बी एंगलोंग हिल्स, जो कि असम में पड़ता है। पता ही नहीं होगा कि असम कहाँ पे है, वहां पे कार्बी एंगलोंग कहाँ पे है, तो कुछ नहीं समझ आने वाला, ठीक है। तो कहानी की तरफ मत सुनिएगा, मैं बार बार आपको इसलिए बोल रही हूँ, बार बार इसलिए आपको इतना इरिटेट कर रही हूँ क्योंकि इरिटेट करना जरूरी है। अगर आप नहीं करोगे मैप वर्क तो नहीं समझ आएगा ज्योग्राफी। और अगर आप स्पेसिफिकली UPSC की तैयारी कर रहे हो तो भूल जाना अगर बिना मैप वर्क किए हुए गए हो तो, ठीक है। जैसे स्कूल की एग्जाम तो फिर भी आप पास कर लोगे, ठीक है, थोड़ी बहुत चीजें भी याद रह गई तो, बट पास करना हमारा इंटेंशन नहीं है। जब मैं जब मैं इतनी मेहनत कर सकती हूँ आप लोगों के लिए, तो आप अपने लिए तो मेहनत कर ही सकते हैं। आप किसी को दोगे तो है नहीं कुछ अपने मेहनत से, तो प्लीज प्लीज मेहनत कीजिएगा, ठीक है। मैं थोड़ा सा आप पे रूड इसलिए हो रही हूँ क्योंकि होना जरूरी है, आपको मैप वर्क करना जरूरी है, ठीक है। नहीं करोगे तो नहीं समझ आने वाला है। एनीवेज, जो छोटा नागपुर प्लेटू है, जो मैंने बताया बहुत रिच होता है मिनरल रिसोर्सेज में, जैसे कि कोयला हो गया। कोयला ऐसा है कि it's like gold in the Chota Nagpur plateau, ठीक है। मेघालय प्लेटू भी उसी तरीके से बहुत ज्यादा रिच है मिनरल रिसोर्सेज में, जैसे कि कोयला हो गया, आयरन ओर हो गया, सिलिमन सिलिमनाइट हो गया, लाइमस्टोन हो गया, यूरेनियम हो गया, ये सब मिनरल रिसोर्सेज मिलते हैं यहाँ पे भी। और यहाँ पे मैक्सिमम रेनफॉल रिसीव करता है ये रीजन जब साउथ वेस्ट मानसून आता है तो, ठीक है, बहुत ज्यादा रेनफॉल होती है। अब बहुत ज्यादा रेनफॉल होगी तो क्या होगा? इरोजन होगा ना, सॉइल का इरोजन होगा, तो इरोडेड सरफेस हमको मिलेगा वहां पे। अब चेरापूंजी जो आप नाम जानते हो, चेरापूंजी, यहाँ पे आप देखोगे तो बेर रॉकी सरफेस है जहां पे कोई भी परमानेंट वेजिटेशन कवर आपको देखने को मिलेगा ही नहीं। मैं एक बार आपको पिक्चर में दिखाती हूँ। तो आप ये पिक्चर देखो, आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि वेजिटेशन कवर यहाँ पे परमानेंट कभी हो ही नहीं सकती है, क्योंकि इतनी ज्यादा रेनफॉल होती है, इतना ज्यादा इरोजन होता है, तो इरोजन होगा तो क्या होगा? वैसे तो आपको चेरापूंजी बहुत ग्रीन दिखेगा, ठीक है, लेकिन जहां पे भी बहुत ज्यादा आपको रेनफॉल होगा, जिस एरिया में बहुत ज्यादा रेनफॉल होता है, बहुत ज्यादा इरोजन होता है, वहां पे परमानेंट वेजिटेशन कवर आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है।
इंडियन डेजर्ट की बात कर लेते हैं। अगर आप अरावली हिल्स को अगर देखते हो, अरावली हिल्स जो कि नॉर्थ वेस्ट में है आपका, lies the great Indian desert. थोड़ा सा इधर से आप और इधर चले जाओ तो आपको ग्रेट इंडियन डेजर्ट देखने को मिलेगा। और आप प्लीज इसको मैप वर्क देख कर लेना, मैं वापस नहीं बताऊंगी आपको कि मैप वर्क करना है, ठीक है। ग्रेट इंडियन डेजर्ट आपको मिलेगा और ये जो लैंड है अनड्यूलेटेड टोपोग्राफी है, जहां पे काफी ज्यादा लॉन्गिट्यूडनल ड्यून्स और बार्कन्स हमें सैंड के देखने को मिलते हैं। अब डेजर्ट एरिया है तो रेनफॉल आपको क्या लगता है कम होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए? ऑब्वियसली कम होना चाहिए, ठीक है। तो 150 mm पर ईयर तक की रेनफॉल ही होती है या उससे भी कम, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्लाइमेट होगा कैसा होगा? एरिड होगा, सूखा पड़ेगा, वेजिटेशन कवर बिल्कुल लो होगी। और इन्हीं कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स की वजह से इनको हम मरुस्थली कहते हैं। लेकिन याद रखना, मरुस्थली हमेशा से मरुस्थली नहीं था। मरुस्थली एक बहुत ही थिक फॉरेस्ट हुआ करता था जब वो मीसोसोइक एरा में हुआ करता था, ठीक है। और ये रीजन सी के अंडर था, बहुत ज्यादा यहाँ पे वेजिटेशन, ह्यूज वेजिटेशन हुआ करता था, बट आज ये मरुस्थली है, ठीक है। हमें कैसे पता चलता है कि यहाँ पे बहुत ज्यादा वेजिटेशन हुआ करता था? क्योंकि यहाँ पे जो वुड के फॉसिल्स मिलते हैं, लकड़ी के जो फॉसिल्स मिलते हैं, जैसे park at Akal and marine deposits around Brahmasar near Jaisalmer, अगर आप इस एरिया में जाते हो तो जो वुड के फॉसिल्स मिलते हैं लगभग 180 मिलियन ईयर्स पुराने हैं, ठीक है। और इन्हीं रॉक स्ट्रक्चर के अंदर जो है ये आपका एक्सटेंशन है पेनिनसुलर प्लेटू का, और बहुत ही ज्यादा एक्सट्रीम एरिड कंडीशन की वजह से इसके जो सरफेस फीचर्स हैं ये बहुत ज्यादा वेदरिंग के शिकार हुए हैं और विंड एक्शन के शिकार हुए हैं। तो बहुत ज्यादा वेदरिंग और विंड विंड अपना इरोजन करती है, तो बहुत ही ज्यादा अलग तरीके की फीचर्स दिखते हैं हमें। जैसे कि डेजर्ट में अगर आप चले जाओ तो आपको बहुत ही कॉमन एक फीचर मिलेगा, मशरूम रॉक्स। मशरूम रॉक्स क्या होता है कि ये मशरूम की तरह दिखता है, यहां तक विंड अब इतने ऊपर तो पहुंच नहीं सकती, तो ये वाला पार्ट वैसे ही रह जाता है, बट जो विंड है वो क्या करती है, इतने पार्ट को इरोड कर देती है। तो ये ऐसा लगता है कि जैसे कि ये मशरूम है, बट था ये पूरा रॉक, बट रॉक को विंड ने क्या किया, पूरा इरोज, इरोजन कर दिया और उसकी वजह से ये इतना पोर्शन ही हमें दिखता है। सैंड ड्यून्स, ओएसिस, ये सब जो है बहुत कॉमनली देखने को मिलता है। मशरूम रॉक की पिक्चर आप जरूर देख लेना, ठीक है। अब ओरिएंटेशन की अगर हम बात करें तो डेजर्ट जो है उसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। जो नॉर्दर्न पार्ट है जो कि सिंध और साउथ सदर्न पार्ट है रन ऑफ कच्छ का, उसमें एक्सटेंड करता है, और मोस्ट ऑफ द रिवर्स इस रीजन में जो है वो एपी एपीहेमरल है। एपीहेमरल का मतलब क्या है?
एपीहेमेरल का मतलब होता है कि कोई भी चीज जो कि बहुत कम टाइम के लिए लास्ट करे, ठीक है। तो ये जो रिवर्स है इस रीजन में बहुत ही एपीहेमेरल है, जैसे कि लूनी रिवर जो कि सदर्न पार्ट, डेजर्ट के सदर्न पार्ट में फ्लो करता है, इस, is of some significance, importance है इसकी। लो प्रेसिपिटेशन और हाई इवापोरेशन के कारण क्या होता है, यहाँ पे वाटर डिफिशिएंट होता है। अब आप समझो ना कि यहाँ पे वाटर वैसे ही कम है और ऊपर से सन की लाइट बहुत ज्यादा आती है, तो बहुत ज्यादा गर्म होने की वजह से क्या होता है, वाटर जो भी है वो इवापोरेट कर जाता है। लेकिन जितना वाटर इवापोरेट कर रहा है उतने जल्दी यहाँ पे प्रेसिपिटेशन हो नहीं रहा है। तो अगर बारिश नहीं होगी तो वो एरिया क्या होगा, डेजर्ट लाइक ही तो हो जाएगा ना। इसमें कोई कुछ ऐसी स्ट्रीम्स भी हैं जो कि आ, कुछ डिस्टेंस तक तो आती है, रिवर की कुछ डिस्टेंस तक तो आती है लेकिन फिर गायब हो जाती है, ठीक है, कोई लेक या प्लाया को ज्वाइन कर जाती है। तो जो लेक और प्लाया जिसमें कि ब्रैकिश वाटर होता है, ठीक है, have the main source of obtaining, is the main source of obtaining salt. तो ब्रैकिश वाटर में नमक होगा, ठीक है, तो ये जो है ये पानी जो है सॉल्ट ऑब्टेन करने का मेन सोर्स मानी जाती है, ठीक है। ये आपका डेजर्ट खत्म हो गया। फिर बात करते हैं कोस्टल प्लेन्स की। तो अब कोस्टल प्लेन्स की तो बात ही क्या है, इंडिया का एक बहुत ही बड़ा कोस्ट लाइन है, आपको पता है। कोस्ट लाइन क्या होता है, मतलब कि यहाँ पे आपका अरेबियन सी है, यहाँ पे आपका बे ऑफ बंगाल है, तो ये वाला जो एरिया हुआ ये क्या हुआ, ये कोस्ट हुआ, ठीक है। तो लोकेशन और उसकी ज्योग्राफिकल प्रोसेसेस के हिसाब से अगर हम डिवाइड करें तो हम वेस्टर्न कोस्टल प्लेन और ईस्टर्न कोस्टल प्लेन कह सकते हैं। वेस्ट वाला जो हुआ ये वेस्टर्न कोस्टल प्लेन हो गया, इधर वाला जो हुआ ये ईस्टर्न कोस्टल प्लेन हो गया। अच्छा, वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट से कंफ्यूज मत कर, कर, कर जाना आप। इधर अरेबियन सी है तो सी के पास बनेगा कोस्ट और उसके पास बनेगा वेजिटेशन, ठीक है। तो वेस्टर्न घाट इधर बनेगा, उसके बाद इधर बे ऑफ बंगाल है तो इधर बनेगा ईस्टर्न कोस्टल प्लेन और उसके बाद बनेगा ईस्टर्न घाट्स। तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। जो आपका वेस्टर्न कोस्टल प्लेन है वो एक सबमर्ज्ड यानी कि धसा हुआ, घुसा हुआ कोस्टल प्लेन है, ठीक है, ऐसे बिल्कुल ले मैन के टर्म में आप समझो। और ये बिलीव किया जाता है कि जो द्वारका सिटी है जो कि कभी इंडियन मेनलैंड का पार्ट हुआ करती थी, situated along the west coast is submerged under water. आज ये सबमर्ज्ड है, ठीक है। इसकी सबमर्जेंस के कारण ही, because of its submergence, it is a narrow belt and provides natural conditions for development of ports and harbours. तो इसी की वजह से आज पोर्ट्स और हार्बर्स हमें देखने को वहां पे मिलते हैं, जैसे कांडला पोर्ट हो गया, मझगांव पोर्ट हो गया, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट हो गया, ठीक है, मारमगांव हो गया, मैंगलोर हो गया, कोचिन हो गया, ये सब नेचुरल पोर्ट्स हैं जो कि वेस्टर्न कोस्ट पे आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगर आप गुजरात कोस्ट से शुरू करो, गुजरात कोस्ट से लेकर के आप केरला कोस्ट तक अगर आते हो, ठीक है, तो जो वेस्टर्न कोस्ट है उनको बहुत सारे फॉलोइंग डिविजन्स में हमने बांटा है, जैसे कि कच्छ और काठियावाड़ कोस्ट जो गुजरात में है। फिर महाराष्ट्र में आप आ जाओ तो कोंकण कोस्ट है। फिर मालाबार कोस्ट और गोवन कोस्ट आपका कर्नाटका और केरला में मौजूद है, ठीक है। जो वेस्टर्न कोस्टल प्लेन है ये बीच में तो नैरो है, ठीक है, और जैसे जैसे नॉर्थ से साउथ आता जाता है वैसे वैसे ब्रॉड होता जाता है। नैरो का मतलब पतला, ब्रॉड का मतलब चौड़ा। तो नॉर्थ से साउथ जब आते जाता है तो जैसे जैसे ऊपर से नीचे आता जाता है इसकी चौड़ाई बढ़ती जाती है, ठीक है। इस रीजन में जो रिवर्स फ्लो करती है, जो कोस्टल प्लेन में रिवर फ्लो करती है, वो कोई भी डेल्टा नहीं बनाती है, ठीक है। Malabar coast has got certain distinguishing features in the form of kayals. Kayals या बैकवाटर कहते हैं, ठीक है, जो कि फिशिंग, इनलैंड नेविगेशन और ये सब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है टूरिस्ट के लिए। हर साल एक फेमस जो है नेहरू ट्रॉफी <coughs> वल्लम कली, सो सॉरी, या फिर बोट रेस होता है जो कि पुन्नामाडा कायाल केरला में होता है। तो as compare to the western coastal plain, जो ईस्टर्न कोस्टल प्लेन है वो ब्रॉडर है और एग्जाम्पल है इमर्जेंट कोस्ट का। ध्यान रखना, western coastal plain is a submergent coast and eastern coastal plain is a emergent coast. उठा हुआ है, ठीक है, नीचे नहीं है, उठा हुआ है। और यहाँ पे काफी वेल डेवलप्ड आपको डेल्टाज मिलते हैं देखने को, लेकिन वेस्टर्न साइड में नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप बात करो डेल्टा की, तो जैसे कि महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी सब अपना डेल्टा बनाती है, ठीक है। और इसके इमर्जेंट होने के कारण, इमर्जेंट नेचर होने के कारण यहाँ पे कम पोर्ट्स है। सबमर्जेंट रहेगा तभी तो पोर्ट रहेंगी ना। तो यहाँ पे इमर्जेंट है, उठा हुआ है तो उठा हुआ है तो पोर्ट्स, इसीलिए पोर्ट्स और हार्बर्स कम देखने को मिलते हैं। और जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है, जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है ये एक्सटेंड करता है up to 500 kilometre into the sea, which makes it difficult for development of good ports and harbours. तो 500 किलोमीटर तक आगे इसका कॉन्टिनेंटल शेल्फ एक्सटेंड करता है। कॉन्टिनेंटल शेल्फ ये वाला एरिया हुआ, ये लैंड है और ये वाला कॉन्टिनेंटल शेल्फ इसके अंदर एक्सटेंड करता है। तो इसके होने के कारण यहाँ पे अच्छे पोर्ट्स और हार्बर्स देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। बात करते हैं आइलैंड्स की, तो दो मेजर आइलैंड ग्रुप्स है इंडिया में, एक बे ऑफ बंगाल है और दूसरा अरेबियन सी है। तो जो Bay of Bengal island group है उसमें 572 आइलैंड्स है, याद रखना बे ऑफ बंगाल वाले साइड में, ये वाले साइड में आपके 572 आइलैंड्स हैं। और ये कौन से लैटिट्यूड पे शिफ्टेड है, कौन से लैटिट्यूड पे प्रेजेंट है, 6 डिग्री नॉर्थ टू 14 डिग्री नॉर्थ और 92 डिग्री ईस्ट से 94 डिग्री ईस्ट तक, ठीक है। जो मेन प्रिंसिपल ग्रुप आइलैंड्स हैं यहाँ पे, उसको हम कहते हैं Ritchie's archipelago and the Labyrinth island. ये दो प्रिंसिपल आइलैंड के ग्रुप है, बड़े बड़े आइलैंड्स, ठीक है।
जो पूरा आइलैंड का ग्रुप है उसको डिवाइड किया गया है दो मेन कैटेगरी में, एक को कहते हैं अंडमान नॉर्थ वाले को और साउथ वाले को कहते हैं निकोबार। मैप में प्लीज जाके देखना। और ये जो है वाटर बॉडी से सेपरेटेड है जिसको कि कहते हैं टेन डिग्री चैनल। तो ये अगर आपका हुआ अंडमान और ये आपका हुआ निकोबार, तो अंडमान सॉरी निकोबार, तो अंडमान एंड निकोबार जो है वो सेपरेटेड है टेन डिग्री चैनल, ये एक वाटर बॉडी है, ठीक है। और ये बिलीव किया जाता है कि ये जो आइलैंड्स हैं are an elevated portion of submarine mountains. तो जो माउंटेन्स, ये, ये देखो, सपोज करो ये सी है, अब सी के अंदर वाटर बॉडी का अगर लेवल बढ़ जाए तो माउंटेन जो है वो अंदर सबमर्ज कर जाएगा सी के। तो अगर अंदर सबमर्ज कर जाता है तो ये जब हल्का सा ऊपर पोर्शन इसका दिखेगा तो ये हमें कैसा दिखेगा, आइलैंड की तरह दिखेगा, लेकिन असल में क्या है, इसके नीचे बड़े बड़े माउंटेन्स हैं। तो बिलीव किया जाता है कि ये जो आइलैंड्स हैं ये सबमरीन माउंटेन्स है जो कि आज पानी के नीचे चले गए हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कुछ माउंटेन्स ऐसा भी, ऐसे भी हैं जो कि वोल्केनिक ओरिजिन के हैं, यानी कि वोल्केनिक इरप्शन हुआ होगा, मैग्मा निकला होगा बाहर, मैग्मा के निकलने के कारण वो सॉलिडिफाई होता चला गया और सॉलिडिफाई होने के कारण आज वो एक आइलैंड है, ठीक है। और यहाँ पे एक बैरन आइलैंड है जो कि इकलौता एक्टिव वोल्केनो है इंडिया का, और ये निकोबार आइलैंड में सिचुएटेड है। ध्यान रखना प्लीज, निकोबार नीचे वाला है, ठीक है, एन से नीचे, एन से निकोबार, बस इससे ज्यादा शॉर्टकट नहीं बता सकते, ठीक है। तो जो कोस्टल लाइन है, कोस्टल लाइन जो है उसमें कोरल डिपॉजिट्स हैं, कोरल कोरल्स मिलते हैं और बहुत ही सुंदर सुंदर से बीचेस हैं, ठीक है। इस आइलैंड पे कन्वेंशनल कन्वेक्शनल रेनफॉल होती है और इक्वेटोरियल वेजिटेशन है यहाँ पे, ठीक है। सब बताया हुआ है, आप प्लीज पिछले लेक्चर्स को जाके देखो। तो जो आइलैंड है अरेबियन सी का, इंक्लूड करता है जैसे लक्षद्वीप हो गया, मिनिकॉय हो गया, ये सब लक्ष्य आपका जो है अरेबियन सी के आइलैंड्स हैं। और ये स्कैटर्ड कैसे है, 8 degree north to 12 degree north and 71 degree east to 74 degree east longitude पे, ठीक है। और ये जो आइलैंड्स हैं ये टोटल लगभग 280 किलोमीटर से 480 kilometre off the Kerala coast पे लोकेटेड है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया है। और जो पूरा ग्रुप है आइलैंड का, ये कोरल डिपॉजिट से भरा पड़ा है। यहाँ पे बहुत ज्यादा कोरल डिपॉजिट्स आपको मिलते हैं और लगभग 36 आइलैंड्स हैं जिसमें कि 11 जो हैं वो इनहैबिटेड है, मतलब लोग रहते हैं उस पर। मिनिकॉय जो है वो लार्जेस्ट आइलैंड है जिसका कि एरिया लगभग 453 स्क्वायर किलोमीटर है और जो इंटायर ग्रुप ऑफ आइलैंड है वो ब्रॉडली क्लासिफाई या डिवाइड किया गया है 10 डिग्री चैनल में, जिसके नॉर्थ में है Amini islands and the south में है कैनानोर आइलैंड। ठीक है, एंटायर ग्रुप को हमने जो है 10 डिग्री चैनल से डिवाइड किया है। नॉर्थ में जो है वो है अमीनी आइलैंड्स और साउथ में है कैनानोर आइलैंड। और इन ये जो आइलैंड्स है ना, ये पूरे आर्कीपेलागो मतलब बहुत सारे ग्रुप ऑफ आइलैंड्स एक साथ होते हैं, उसको आर्कीपेलागो कहते हैं। ठीक है, तो जो ये आर्कीपेलागो के आइलैंड्स हैं इसमें स्टॉर्म बीचेस हैं और बहुत ज्यादा unconsolidated pebbles, shingles, cobbles, boulders और ये सारी चीजें प्रेजेंट होती है। ठीक है, तो ये आपका Part 4 था और अब जाकर के ये चैप्टर खत्म हुआ है। मुझे भी साई ऑफ रिलीफ है कि थैंक गॉड ये चैप्टर खत्म हो गया। अब आपका जो ज्योग्राफी का लेक्चर है वो टाइम टू टाइम आपके पास आ जाएगा। uh, मैंने ऑलरेडी बहुत सारे लेक्चर्स बना रखे हैं, बस अपलोड होने में टाइम जो भी लगेगा। सो आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें, हमें मोटिवेशन मिलती है इससे। अगर आपको ये अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को भी ये रेफर करो, जिसकी जिससे कि सबको फ़ायदा हो इसको और ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक ये पहुँचे। And do not please forget to subscribe this channel. कोई भी फीडबैक, कोई भी सजेशन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हम डेफिनेटली, क्योंकि हमारा चैनल एक ग्रोइंग स्टेज पे है और हम कोई भी फीडबैक को वेलकम करते हैं जो भी हमारे लिए बेनिफिशियल होगा आगे जा करके। So thank you so much guys and keep preparing. इसी तरीके से पढ़ते रहें और मोटिवेट करते रहें ताकि हम आपके लिए इसी तरीके से नए नए लेक्चर्स लाते रहें। Thank you so much and keep preparing. Bye bye now.